हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Exercise 2.1 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं क्या है। प्रीवियस क्वेश्चंस आपने देख लिए होंगे, इंट्रोडक्शन आपने जरूर समझ लिया होगा, तभी आप इन क्वेश्चंस पे आए होंगे। अगर इंट्रोडक्शन नहीं देखा तो एक बार प्लीज़ मैं आपको सजेस्ट करता हूं इंट्रोडक्शन पहले देखिए, देन आप इन क्वेश्चंस को कीजिए, बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएंगे, कंसेप्ट क्लियर होगा, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको क्वेश्चन को। तो देखो यहाँ पे क्या है, if set A equal to minus one comma one, set A के अंदर एलिमेंट हमें गिवन है minus one comma one, find A cross A cross A. भाई तीन बार क्रॉस प्रोडक्ट निकालनी है, डरो मत, बिल्कुल इजी है। दो बार क्रॉस प्रोडक्ट सीख के आ चुके हो, सेम स्टेप से हम तीन बार क्रॉस प्रोडक्ट भी कर लेंगे। तो देखो क्या करते हैं, सबसे पहले देखो ए सेट जो गिवन है वो है हमारा माइनस वन कोमा वन। अब भाई क्रॉस प्रोडक्ट दो बार और करनी है तो इसको भी लिख लो आप एक बार, minus one comma one, minus one comma one. अब ये समझाने के लिए लिखा है मैंने, कोई ज़रूरी भी नहीं है ऐसे लिखना। अब बनाना है हमने A cross A cross A, ये बनाना है हमने पेयर, ठीक है। बिल्कुल इजी इजीली देखेंगे इसको कैसे बनाएंगे। देखो ध्यान से, सबसे पहले तो ये चेक कर लो कि कितने हमारे पेयर बनेंगे। तीन तीन के पेयर बनने हैं क्योंकि तीन बार क्रॉस प्रोडक्ट हो रही है। तो टोटल कितने पेयर बनेंगे, टू इसमें से, टू एलिमेंट्स इसके हैं, टू एलिमेंट इसके हैं और टू एलिमेंट इसके हैं। टू टू जा फोर टू जा एट, टोटल एट पॉसिबल पेयर हमारे बनने चाहिए। अब बन, बना के देखते हैं। देखो सबसे पहले क्या करो, इसका फर्स्ट एलिमेंट ले लो, क्या है माइनस वन, तो माइनस वन ले लिया। इससे भी फर्स्ट ले लिया माइनस वन, इसका भी फर्स्ट ले लिया माइनस वन, एक बन गया। फिर इसका रखो माइनस वन ही, इसका भी माइनस वन रख लिया, इसका ले लिया हमने प्लस वन, बन गया। फिर क्या करो, इसका माइनस वन रखा, इसका प्लस वन कर लिया और इसका ले लिया माइनस वन, बन गए तीन पॉसिबल पेयर। तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल इजीली आपने तैयार कर लिया यहाँ पे। अब देखो और क्या पॉसिबल पेयर है। अब क्या करो, यहाँ से लो पॉजिटिव वन प्लस वन, फिर वन के साथ किसका बनाओ, माइनस वन लिया इससे, यहाँ से भी ले लिया माइनस वन, फिर वन का लिया, वन का वन के साथ, फिर वन का यहाँ पे तीनों से प्लस वन ले लिया। फिर क्या किया, यहां से वन, यहां से माइनस वन और यहां से प्लस वन। देखो ये छह पॉसिबल पेयर तो आपने इजीली बना लिए। अब दो पेयर और रहते हैं हमारे, कौन कौन से रह गए देखो ध्यान से। अगर मैं फर्स्ट वाले से लेता हूं माइनस वन, ठीक है, दोनों प्लस वन भी तो हो सकते हैं हमारे, लास्ट वाले, इसका भी प्लस वन, इसका भी प्लस वन, ये पेयर रह गया था, एक पेयर और रह गया। अगर स्टार्टिंग वाले से मैं प्लस वन लेता हूं तो सेकंड वाले से भी प्लस वन और थर्ड वाले से माइनस वन, ये हमारे क्या बन गए पॉसिबल पेयर्स। देखो कितने बने, one two three four five six seven eight, तो एट पेयर्स हमारे बन गए। बिल्कुल ईजिली आप इनको तैयार कर लोगे। कोई भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, अदरवाइज देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स की स्टेटमेंट देखते हैं क्या है। If A cross B equal to A X A Y B X B Y, find A and B. अब भाई मैथ वालों को पता चल चुका है, ये क्रॉस प्रोडक्ट तो सीख चुके nexaclasses से। अब क्या इसका अपोजिट भी आता है इनको, क्रॉस प्रोडक्ट से ये एलिमेंट भी निकाल सकते हैं सेट्स के? हाँ बिल्कुल निकाल सकते हैं, बिल्कुल ईजिली हम देखते ही बता देंगे कि क्या क्या एलिमेंट बनेंगे। तो हम देखेंगे कैसे बनाएंगे। यहाँ पे देखो ए क्रॉस बी जो है वो क्या दे रखे हैं, वो दे रखा है A comma X A comma Y, फिर दे रखा है बी कोमा एक्स और बी कोमा वाई। अब देखो हम पॉसिबल पेयर बनाते हैं जब, यहाँ पे देखो A set cross B set दे रखा है, तो पहले आएगा ए सेट, ए सेट के एलिमेंट क्या क्या हो जाएंगे, यहाँ से देखो दोनों में ए है, जो भी फर्स्ट एलिमेंट होगा वो सेट ए का होगा, सेकंड एलिमेंट जो होगा वो सेट बी का होगा, ये चीज़ है बस। यहाँ से देखो फर्स्ट एलिमेंट क्या है ए, यहाँ से फर्स्ट एलिमेंट क्या है बी, तो ए कोमा बी एलिमेंट क्या आ गए हमारे सेट ए के। बी सेट के अंदर क्या आ जाएंगे, बी सेट के अंदर पीछे देखो value, second value X Y X Y, तो ये वैल्यू आ गई हमारी एक्स कोमा वाई, ये वैल्यूज आ गई हमारी ए और बी सेट की। This is the answer. बिल्कुल इजी था। अब उल्टा भी करके देख लो, इन दोनों की क्रॉस प्रोडक्ट करो, यही हमारे एलिमेंट्स, यही पेयर बनेंगे। आ गया समझ में किस तरीके से लेते हैं। फर्स्ट एलिमेंट हमारे फर्स्ट सेट के होंगे, सेकंड वाले पीछे वाले जो एलिमेंट्स होंगे वो सेट बी के होंगे। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होगी। ने-, नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर क्या गिवन है, लेट ए सेट दे रखा है, उसके अंदर एलिमेंट है वन कोमा टू, बी सेट के अंदर एलिमेंट है one two three four, C set के अंदर फाइव सिक्स एलिमेंट है, डी सेट के अंदर फाइव सिक्स सेवन एट है। वेरीफाई करना है क्या A cross B intersection C क्या इक्वल टू है हमारे A cross B intersection A cross C के। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। सबसे पहले देखो हमारे जो एलिमेंट है, फर्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, ए के अंदर जो एलिमेंट्स है वो क्या है वन कोमा टू, बी के अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो है हमारे one two three four, C के अंदर जो एलिमेंट्स है वो है फाइव कोमा सिक्स और डी के अंदर जो एलिमेंट्स हैं वो हैं फाइव सिक्स सेवन एट। क्लियर। अब सबसे पहले चलते हैं फर्स्ट पार्ट पे, क्या प्रूव करना है, A cross B intersection C equal to A cross B intersection A cross C. वैसे तो ये फॉर्मूला होता है, देखो यहां पे इसको सोल्व आउट करेंगे तो ए क्रॉस बी फिर इंटरसेक्शन ए क्रॉस सी, तो वैसे तो हमें पता है ये फॉर्मूला होता है, बट हमने तो वेरीफाई करके दिखाना है। तो कैसे करेंगे, देखो लेफ्ट हैंड साइड में पहले चाहिए मुझे बी इंटरसेक्शन सी, तो B intersection C find out कर लो। बी और सी में कॉमन क्या है, बी और सी में तो कुछ कॉमन है ही नहीं, तो क्या आ गया नल वैल्यू आ गई, तो कुछ कॉमन ही नहीं मिला तो हमें नल लेना पड़ेगा। अब देखो ए का और नल का cross product, A cross null किसके इक्वल आ जाएगा, नल। तो ये आ गई हमारी left hand side. Left hand side में हमारी वैल्यू आ गई नल, मतलब फाइव आ गया। अब राइट हैंड साइड को चेक कर लेते हैं। पहले देखते हैं ए क्रॉस बी, ए और बी की क्रॉस प्रोडक्ट पेयर बना दो, ए क्रॉस बी क्या बनेगा, वन का वन के साथ पेयर वन वन, वन का टू के साथ पेयर वन टू, वन का थ्री के साथ वन थ्री, फिर वन का फोर के साथ वन फोर, फिर टू का वन के साथ करेंगे टू वन, टू का टू के साथ टू टू, टू का थ्री के साथ टू थ्री और टू का फोर के साथ टू फोर। अब देखो इसको डायरेक्ट भी फाइव इक्वल टू फाइव भी कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं करना है, आपने वेरीफाई करके दिखाना है, मतलब प्रूव करके दिखाना है। नेक्स्ट देखो ए क्रॉस सी चाहिए मुझे, A cross C, A cross C कैसे निकलेगा, ए के एलिमेंट ये है, सी के ये है, वन का फाइव के साथ पेयर तो वन कोमा फाइव, वन का सिक्स के साथ पेयर वन कोमा सिक्स, फिर टू का फाइव के साथ टू कोमा फाइव, फिर टू का सिक्स के साथ टू कोमा सिक्स, ये बन गया हमारा ए क्रॉस सी। अब देखो इनके बीच में साइन किसका, इंटरसेक्शन का, तो राइट हैंड साइड जो आएगी वो क्या आ जाएगी, ध्यान से देखो इन दोनों का इंटरसेक्शन कर लिया, इन दोनों में कुछ कॉमन दिख रहा है, बिल्कुल कोई भी पेयर कॉमन नहीं है यहाँ पे, तो कॉमन नहीं है तो राइट हैंड साइड भी क्या आ गई हमारी फाइव। तो यहाँ पे क्या आ गया, left hand side equal to क्या आ गया, राइट हैंड साइड के। कर दिया वेरीफाई, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल इजीली आपने कर दिया होगा, क्रॉस प्रोडक्ट आप सीख चुके हैं। अब देखते हैं इसका सेकंड पार्ट क्या है। A cross C is a subset of B cross D. क्या ए क्रॉस सी हमारा बी क्रॉस डी का सबसेट है? मतलब जो भी बी क्रॉस डी के पेयर आएंगे उसके अंदर ए क्रॉस सी के पेयर प्रेजेंट होने चाहिए, तभी सबसेट हो सकता है। आपको पता होगा सबसेट क्या होता है, सेट वाले चैप्टर में अच्छे से सीख के आए हैं। थोड़ा सा मैं एक बार हिंट दे देता हूं। मान लिया एक सेट है ए, उसके अंदर एलिमेंट है वन टू, बी कोई सेट है उसके अंदर एलिमेंट है वन टू थ्री फोर। तो यहां पे क्या है, ए जो है बी का सबसेट है, क्योंकि ए के सारे एलिमेंट बी के अंदर प्रेजेंट है। ऐसा ही कुछ हमने देखना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पे देखो ए क्रॉस सी सबसेट चेक करना है बी क्रॉस डी का, तो पहले ए क्रॉस सी निकाल लेंगे। A cross C, A cross C अभी निकालना था हमने, तो क्या क्या पॉसिबल पेयर बन गए, one five, one six, two five, two six.
ये आ गया हमारा ए क्रॉस सी। अब क्या बनाना है हमें, बी क्रॉस डी चाहिए, तो यहाँ पे लेंगे बी क्रॉस डी के अंदर क्या पेयर बनेंगे। देखो बी और डी में है फोर फोर एलिमेंट, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, तो सिक्सटीन पेयर बनेंगे, ये चीज़ ध्यान रखना। अब देखो सिक्सटीन पेयर बनाते हैं, यहाँ से लो फर्स्ट एलिमेंट वन, वन का साथ फाइव का पेयर, फिर सिक्स का, फिर सेवन का, फिर एट का, फिर टू के साथ बनाएंगे, टू का फाइव के साथ, सिक्स के साथ, सेवन के साथ, एट के साथ, इस तरीके से। तो देखो वन का फाइव के साथ, one six, one seven, one eight, ये बन गया। फिर यहां से टू, इसके सारे सारे pair, two five, two six, two seven, two eight, बन गया पेयर। फिर देखेंगे next three five, three six, three seven और थ्री एट, और लास्ट जो पेयर बनेंगे हमारे four five, four six, four seven और फोर एट, ये बन गया हमारा एक बी क्रॉस डी। अब चेक कर लो क्या ए क्रॉस सी के सारे पेयर इसके अंदर प्रेजेंट हैं, अगर प्रेजेंट है तो सबसेट है, अदरवाइज नहीं है। तो देखो इसमें वन फाइव है, इसमें भी है ये रहा, वन सिक्स है इसमें है ये रहा, टू फाइव है ये रहा, टू सिक्स है ये रहा, तो चारों पेयर इसके अंदर प्रेजेंट है। तो यहाँ पे लिख देंगे so A cross C is subset of, symbol से सिंबल से भी लिख सकते हैं, subset of B cross D. तो A cross C B cross D का सबसेट है। ये भी हो गया हैंस प्रूव्ड, वेरीफाई हो चुका, कोई दिक्कत नहीं आई होगी आपको, अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि क्रॉस प्रोडक्ट तो अब अब बच्चों का खेल समझ रहे होंगे, बिल्कुल ईजी है। अब भी कोई दिक्कत लगती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को बहुत सारा सपोर्ट दिखाइए, लव कीजिए इस चैनल से। आप, मैं भी आप पे बहुत सारा सपोर्ट करता हूं, तो आप भी इस चैनल से बहुत सारा सपोर्ट दिखा के कुछ ना कुछ तो कर ही सकते हो। Thank you students for watching this video, thanks.